अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चने की दाल की बहुत ही चटपटी, मज़ेदार और बहुत ही हेल्दी चाट बनाने की रेसिपी। बहुत ही फिलिंग होती है ये और प्रोटीन और फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स होती है। तो बस ट्राई करिएगा, खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा।
बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी चने की दाल की चाट बनाने के लिए मैंने चने की दाल ली हुई है एक कप। ये वही चने की दाल है जिसका हम दाल तड़का वगैरह बनाते हैं। और मैंने इसको दो घंटे पहले भिगो लिया था तो ये बहुत अच्छे से भीगी हुई दाल है। इतने अच्छे से भीगी है कि हाथों से आप तोड़ेंगे ना तो ये आसानी से दो हिस्सों में टूट जाएगी।
तो दाल को अच्छे से डेढ़ से दो घंटा खुले पानी में भिगो लीजिएगा। ये देखिए, ये वाली चने की दाल है। इसी को मैंने डेढ़ से दो घंटा खुले पानी में भिगो दिया था। तो हमारी दाल खूब अच्छे से भीग चुकी है। भीगी हुई दाल हमको डाल देनी है एक पैन के अंदर और इसमें डाल देंगे डेढ़ कप पानी। साढ़े तीन सौ से चार सौ एम एल के करीब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी का जो लेवल है वो दाल से आधा इंच ऊंचा हो, इतना हमें इसमें पानी डालना है। और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच के करीब इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ा ही नमक डालेंगे, बाकी नमक हम बाद में यूज़ करेंगे। अच्छे से मिला देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। जब दाल में खूब अच्छे से उबाल आ जाएगी, ऊपर जो इस तरह की झाग है उसको निकाल देंगे। और अब हम दाल को मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए। हमें खिला खिला रखना है दाल को, इसलिए इसका ध्यान रखिएगा, इसको ओवर कुक नहीं करना है। छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद हमें गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और अगर दाल के अंदर एक्स्ट्रा पानी है उसको ड्राई कर लीजिएगा। मैं दाल के अंदर अगर पानी वगैरह होता है तो मैं उसको फेंकना पसंद नहीं करती हूँ। अक्सर लोग छान देते हैं जो एक्स्ट्रा पानी होता है। मैं क्या करती हूँ, उस पानी को हाई फ्लेम पर ड्राई कर लेती हूँ। इससे जो दाल के न्यूट्रिएंट्स हैं वो इसमें बरकरार रहते हैं, वरना अगर हम पानी फेंक देते हैं तो काफ़ी न्यूट्रिएंट्स पानी के साथ बह जाते हैं। और यहाँ पर हमारी दाल जो है अच्छे से गल चुकी है, लेकिन आप देख रहे हैं एकदम खिली खिली है। इसी तरह की खिली खिली हमें दाल रखनी है। तो ये जो थोड़ा बहुत पानी दिख रहा है मैं हाई फ्लेम पर इसको ड्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पर दाल का पानी ड्राई हो गया है। अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसी पैन के अंदर मैं इसमें डालूँगी एक टेबल स्पून तेल। कुछ लोग डायरेक्ट जो है चाट बनाने लगते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा दाल को फ्राई कर लेंगे तो टेस्ट दुगना हो जाता है। मैंने इसमें आधा टीस्पून ज़ीरा डाला है, हल्का सा ज़ीरा तड़का लेंगे और अब हम डाल देंगे इसके अंदर दाल और हाई फ्लेम पर बस दो से तीन मिनट के लिए हम दाल को फ्राई कर लेंगे। तो हल्का सा फ्राई करने से जो हमारी चाट बनेगी उसका टेस्ट ना दुगना हो जाएगा, लेकिन अगर आप दाल को फ्राई नहीं करना चाहते तो आप फ्राई मत कीजिएगा, डायरेक्ट इसमें जो हम ingredients ऐड करेंगे वो ऐड कर लीजिएगा। तो बस दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर मैंने दाल को फ्राई किया है, गैस को हम बंद कर देंगे। अब इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। आधा टीस्पून डाल देंगे mango powder यानी कि अमचूर पाउडर, आधा टीस्पून chat masala, एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून काला नमक, आधा टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च जो कि ऑप्शनल है, और आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून सफ़ेद नमक जो कि नॉर्मल नमक होता है, और एक चौथाई टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर।
तो इन मसालों को हम हल्का सा मिक्स कर देंगे और ये मसाले हम डाल देंगे दाल के अंदर। इस पॉइंट पर जो गैस की फ्लेम है वो ऑफ़ है, सिर्फ हमें मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर देने हैं। खूब अच्छे से एक मिक्स देंगे और अब हम दाल को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि हम इसमें प्याज वगैरह डालेंगे। अगर ये गर्म होगी, गर्म में हम प्याज डाल देंगे तो प्याज अपना पानी छोड़ देगी, तो थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पंद्रह बीस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दिया था। तो अब ये थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है। तो अब हम डाल देंगे इसके अंदर एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी प्याज, एक मीडियम साइज़ का टमाटर जिसके मैंने बीज निकाल लिए हैं, हरे धनिया के पत्ते और टेस्ट के हिसाब से बारीक कटी हुई हरी मिर्च। बहुत मज़े का टेस्ट आएगा जब हम ये इसमें शामिल करेंगे। और साथ में डेढ़ से दो टीस्पून नींबू का रस भी इसमें निचोड़ देंगे या फिर खटास अपने अकॉर्डिंगली आप रख सकते हैं। और बस एक बहुत अच्छे से एक बढ़िया सा मिक्स दे देंगे इसको। और इस तरह से हमारी बहुत ही मज़ेदार सी, बहुत ही Chatpati Chatakhedar और बहुत ही हेल्दी चने की दाल की चाट बनकर तैयार है। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आला किस्म की ये चाट बनकर तैयार होती है और घर पर रखे हुए सिंपल बेसिक से इंग्रेडिएंट्स से बनकर रेडी हो जाती है। बहुत से लोग बग़ैर दाल को उबाले भी ये चाट बनाते हैं, यानी कि वो दाल को भिगो लेते हैं और बाकी यही सब इंग्रेडिएंट्स डालते हैं। लेकिन पर्सनली मैं दाल को थोड़ा सा पका कर चाट बनाना प्रेफर करती हूँ, जिससे कि ये हेल्दी भी हो जाती है और हाजिम भी हो जाती है। तो बस अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। कैसी लगी आपको चने की दाल की ये चटपटी सी चाट की रेसिपी, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और आपने मेरी वीडियो कहाँ से वॉच की ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे आपके बारे में जानकर बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।